So hello friends, welcome to our channel. एक बार फिर से हम हाजिर हैं आपके सामने एक और नई बुक को समराइज़ करने के लिए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. विवाहित जीवन और पति पत्नी के रिश्ते के विषय पर अनेक पुस्तकें लिखी गई हैं। ये बुक्स डिफरेंट डिफरेंट ऑथर्स के थ्रू लिखी गई हैं और अलग अलग पहलुओं पर ध्यान केंद्रित करती हैं, जैसे कि संघर्ष, समझौता, प्यार, समझदारी, साझेदारी, रिश्तों की देखभाल। इन किताबों में अक्सर पति पत्नी के बीच जीवन के विभिन्न पहलुओं, संघर्षों को संबोधित किया जाता है और उन्हें संतुलित स्थिर रखने के लिए एक मार्गदर्शन दिया जाता है। ये पुस्तकें विवाहित जीवन में स्ट्रगल्स और प्रॉब्लम्स के सामने आने के बारे में सामान्य बातें, आत्मसमर्थन, आत्ममंथन और संबंधों को मजबूत बनाने का मैसेज देती हैं और एडवाइस करती हैं। इन पुस्तकों का उद्देश्य है मैरिड लाइफ को हैप्पी और सक्सेसफुल बनाना, उसके लिए ज्ञान, समझ और संबंधों को एकमतता की ओर बढ़ाना। ज़िंदगी में ऐसा मोड़ आता है जहां आप जिसे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं वो आपसे दूर जाने की बात करता है, और जब कोई आपसे दूर जाने की बात करता है तो वो आपसे दूर जाना नहीं चाहता, बल्कि पहले से ही दूर हो चुका होता है। वैसे भी इस दुनिया में कभी ना कभी कोई ना कोई आपका सबसे चहेता इंसान आपको छोड़कर चला जाता है। लेकिन अगर मैं यहाँ बात उस इंसान की करूँ जो जीते जी आपको छोड़कर किसी और के पास जाता है, तब हमें इतना ज़्यादा दुख महसूस होता है जितना किसी अपने प्यारे, किसी नज़दीकी इंसान की मृत्यु के बाद भी नहीं होता। क्योंकि इसमें सिर्फ उसका छोड़कर चले जाना ही शामिल नहीं है, इसमें आता है हमारा विश्वास, हमारे सपने, हमारी योजनाएं, हमारा आत्मसम्मान और सबसे बड़ी बात यह है कि उसने आपके प्यार को रिजेक्ट कर दिया है। तो इस तरह की फीलिंग आती है जिस वजह से हमें और भी ज़्यादा बुरा लगता है। अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? बहुत दुख या उसके बिना जीने का विचार आपको मौत दे रहा है, आपको गुस्सा आ रहा है या आपको रिजेक्शन महसूस हो रहा है? इन सभी बातों से आगे अब हम आपको लेकर के चलेंगे, क्योंकि ये वो समय है जब आपको अपना पूरा जीवन चेंज करना है, कन्वर्ट करना है। दोस्तों, मैं यहाँ बात कर रही हूँ किताब Baby के बारे में, और ये किताब लिखी है मिस्टर Kuldeep Singh ने। इस किताब में उन्होंने किस तरह से आप अपने लाइफ पार्टनर, अपने लवर जिनसे आप बहुत प्यार करते हैं, जब वो आपको छोड़कर चले जाते हैं तो किस तरह से आप अपनी लाइफ में अपने आप को संभाल सकते हैं और क्या-क्या रीज़न होते हैं इसके पीछे, कैसे आप अपनी लाइफ को फिर से इकट्ठा करके जीने की कोशिश करते हैं और उन्हें अपनी ज़िंदगी में वापस ला सकते हैं, इसके बारे में इन्होंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाया है। तो शुरू करते हैं आज की बुक। ऑथर इस बुक में बताते हैं कि किसी भी व्यक्ति के लिए प्यार ही उसका एकमात्र सहारा है और उसका दिल टूटता है, यह सामान्य सी बात है। यह अनुभव सभी को कभी ना कभी होता है और यह सच है कि यह बहुत दर्दनाक हो सकता है, लेकिन इसे अपनाने का एक सरल तरीका है कि हम इसका सामना करें और अपने जीवन में सकारात्मक परिवर्तन लेकर के आएं। ये भी बताया गया है कि दुनिया भर में कई लोग इस तरह के दुख का सामना कर रहे हैं।
बहुत से लोग इस दर्द से ऊपर उठ करके खुशहाल जीवन जी रहे हैं। ऑथर ने रिश्ते के टूटने के बारे में कहा है कि जब एक रिश्ता टूटता है तो एक पुश पुल नियम लागू होता है, जिसके अनुसार ज़्यादा आकर्षण करने की कोशिश करने से रिश्ता दूर हो जाता है। इस दर्दनाक अनुभव में डर और गलतियों का सामना किया जाता है और और भी ज़्यादा दूरी बढ़ती है। इसे दूर करने के लिए कुछ प्रैक्टिकल रूल्स को फॉलो करना ज़रूरी है। इस चैप्टर में कुछ गलतियाँ भी बताई गई हैं जो हम दोहराते हैं, जैसे कि बार बार फ़ोन करना, मैसेजेस करना, जो रिश्ते को और भी ज़्यादा दूर खींचता है। शक भी रिश्ते के टूटने का बहुत बड़ा कारण है। जब आपका पार्टनर अपनी आवश्यकताओं, अपनी भावनाओं, अपनी चिंताओं को स्पष्ट रूप से और ईमानदारी से व्यक्त नहीं करता है तो विद्रोह और विवाद उत्पन्न हो सकता है। विश्वास की कमी भी एक महत्वपूर्ण कारण है जो कि रिश्तों को टूटने की ओर लेके जाता है। जब विश्वास टूट जाता है तो इसे पुनः निर्माण करना बहुत कठिन होता है। कुछ प्रॉब्लम्स लाइक फाइनेंशियल, काम से जुड़ी हुई टेंशन, पारिवारिक मुद्दे या हेल्थ प्रॉब्लम्स रिश्तों पर दबाव डालती हैं। जब जोड़ी इन तनावों को साथ में सही ढंग से संभाल नहीं पाती है तो ये मौजूदा समस्याओं को और बढ़ावा देती है और रिश्तों को कमज़ोर कर देती है। ये भावनात्मक दूरी, नफरत और असंतोष की भावना को उत्पन्न कर सकता है। नॉर्मली देखा गया है कि रिश्ते के टूटने के पीछे कई कारण हो सकते हैं और हर एक स्थिति अलग होती है। इस बुक में ये बताया गया है कि रिश्ते को ठीक कैसे किया जा सकता है और अपने पार्टनर को वापस पाने के लिए आपको क्या करना चाहिए। यहाँ ऑथर ने कुछ सोल्यूशन सजेस्ट किए हैं जो कि रिश्ते को मजबूत बनाने में आपकी मदद कर सकते हैं। इन चैप्टर्स में इस बुक में ये भी बताया गया है कि निराशा को कैसे दूर किया जा सकता है और नए जीवन को कैसे आप इंजॉय कर सकते हैं। बुक के थ्रू रिश्तों के टूटने के दर्द के बारे में बताया गया है और किस तरह से इस दर्द से गुजरना सबके लिए कठिन होता है ये भी बताया गया है। दर्द के साथ साथ विकास का अवसर भी होता है और इस समय को अच्छी तरह से उपयोग किया जा सकता है। इसे अपने लाभ के लिए उपयोग करके एक बेहतर व्यक्ति बनने का तरीका सीखा जा सकता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि रिश्तों में वापसी की कोई निश्चितता नहीं होती है, लेकिन इसे स्वीकार करने से राहत मिलती है और पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाती है। इस बुक में ये बताया गया है कि रिश्तों को ठीक करने में टाइम लगता है और ये संभव नहीं है कि किसी भी छोटे समय में या थोड़े समय में आप इसको ठीक कर सकते हैं। रिश्तों को मजबूत बनाने के लिए समय, समझ और धैर्य की आवश्यकता होती है। इसके लिए व्यक्ति को अपनी गलतियों को समझने और सही करने का समय देना चाहिए। जल्दबाजी में किए गए कार्य निराशा और आगे की प्रगति में बाधा डाल सकती है। रिश्तों को ठीक करने के लिए समय और समझ के साथ साथ सही दिशा में कदम उठाने की ज़रूरत है। ऑथर कहते हैं कि रिश्तों को मजबूत बनाने के लिए शुरुआती कदम ये है कि व्यक्ति को अपने और अपने पार्टनर के बीच के सभी संपर्क को रोकना चाहिए। इसका मतलब ये है कि सोशल मीडिया पर पोस्टिंग और अन्य संपर्कों को रोक देना चाहिए ताकि व्यक्ति केंद्रित रहे और उसे अपने पार्टनर के बीच की बातचीत को वो बढ़ावा दे सके। ये ज़रूरी है क्योंकि रिश्तों को मजबूत बनाने के लिए संपर्क और समय की आवश्यकता होती है और इसके लिए व्यक्ति में पेशेंस और अंडरस्टैंडिंग दोनों की ज़रूरत है। अगर आप एक साथ पढ़ाई करते हैं या एक साथ काम करते हैं तो आपको पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ के बीच में बैलेंस बनाए रखने की कोशिश करनी चाहिए। और अगर आप एक साथ रहते हैं तो आपको एक नया प्लेस ढूंढना चाहिए जहां आप काम कर सके और अपनी लाइफ को बैलेंस कर सके। आगे ऑथर कहते हैं कि पहुंच से दूरी के बाद काम करना इंपॉर्टेंट है। ये इंश्योर करना ज़रूरी है कि आप कांटेक्ट को लिमिटेड करने के बाद कुछ करें और अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए कोई काम करें। इसके लिए आपको अलग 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 तरह के गोल्स को अचीव करने की कोशिश करनी चाहिए, जैसे कि मेंटल पीस को फिर से हासिल करना, हेल्थ रिलेशनशिप की बुनियाद को रखना, हेल्दी रिलेशनशिप्स बनाना, न्यू स्किल्स को डेवलप करना और ख़ुद को खुश रखने की कोशिश करना। इसमें आपके पार्टनर को वापस पाने का डिसाइडेड गोल नहीं है, बल्कि ये आपके सेल्फ डेवलपमेंट के लिए है। ऑथर ने सोशल मीडिया के महत्व पर भी जोर दिया है। सोशल मीडिया आपके जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जिसके माध्यम से आप अपने पार्टनर को फॉलो कर सकते हैं, उसके साथ कांटेक्ट भी कर सकते हैं। सोशल मीडिया का इस्तेमाल आप अपने पार्टनर को वापस पाने के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन इसे सही तरीके से उपयोग करना भी ज़रूरी है। पार्टनर की पोस्ट को लाइक करना या उनके दुखद स्थिति को सोशल मीडिया पर पोस्ट करना ये अच्छा नहीं लगता। इसके बजाय अगर सोशल मीडिया को अपने रिश्तों को मजबूत और स्वस्थ बनाने के लिए आप यूज़ करते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा है। इसमें पार्टनर के साथ कनेक्शन और उसके उसको सरप्राइज़ देना या सरप्राइज़ करना ये शामिल है। अपने पार्टनर के साथ कनेक्शन में वापस आने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। ये बातें आपको पार्टनर के साथ कॉन्वर्सेशन के लिए बहुत काम आती हैं। इसके अलावा ये बुक आपको पार्टनर के साथ वापस आने के लिए मेंटली भी प्रिपेयर करती है, मेंटली प्रिपरेशन भी कराती है। पहले संपर्क के महत्वपूर्ण तरीकों के बारे में बताती है। फ़ोन करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इनके बारे में बताती है। जैसे सबसे पहले पार्टनर के फ्री होने का समय चुनें। दूसरा, अगर पार्टनर जवाब नहीं दे रहा है तो मैसेज छोड़ सकते हैं या फिर बाद में कॉल करने के लिए बोल सकते हैं। तीसरा, उसे समझाएं कि आप उसके एक दोस्त के रूप में बात करना चाहते हैं। यदि कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है तो कुछ दिनों के बाद फिर से ट्राई करें। मैसेज के थ्रू भी प्रयास कर सकते हैं आप। मैसेज में आप उसे अपनी याद दिलाने की कोशिश कीजिए। तो इस तरह से आप कुछ स्टेप्स ले सकते हैं। इस बुक में अट्रैक्शन, कनेक्शन और ट्रस्ट को रीबिल्ड करने के तरीकों पर भी चर्चा की गई है। ये बताया गया है कि रिश्तों को मजबूत बनाने के लिए इन कंपोनेंट्स का होना ज़रूरी है। रिश्ते टूट जाने के कारणों को दूर करने के लिए बातचीत और, और संबंध बनाए रखने की इंपॉर्टेंस पर जोर दिया गया है। यहाँ विभिन्न माध्यमों से आकर्षण को बढ़ाना कुछ उपाय बताए गए हैं, जैसे कि मैसेज, फ़ोन कॉल्स या आमने-सामने की भी आप बातचीत कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ और एग्जाम्पल्स भी दिए गए हैं जो कि आकर्षण को बढ़ाने में आपकी मदद करते हैं, जैसे कि ह्यूमरस या फिर अच्छी यादें शेयर करना। माफ़ी मांगना भी एक इम्प्रेसिव और इन्फ्लुएंसिंग तरीका हो सकता है। अगर आपने कोई गलती की है, ये आपके रिश्ते को मजबूत बनाने और उसको स्थिर रखने में आपकी बहुत मदद करता है।
इसमें अपने दुख को बयान करना, अपनी गलतियों को स्वीकार करना, उससे आपको बहुत कुछ सिखाता है। सच्ची माफ़ी के लिए एक जेन्युइन और बाय हार्ट इच्छा की आवश्यकता होती है। माफ़ी मांगते समय अपने आप से सच्चाई और समझदारी का मैसेज देना बहुत ज़रूरी है। आत्मा की खोज और सेल्फ रियलाइजेशन, अपने अंदर की बातों को समझना भी माफ़ी को प्रभावित करता है। अगर आप अपने आप को समझने में मदद करने की आवश्यकता महसूस करते हैं तो प्रोफेशनल हेल्प भी आप ले सकते हैं। ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। इस बुक में ये भी बताया गया है कि कब और कैसे आपको अपने पार्टनर को वापस पाने का डिसीजन लेना चाहिए। ये एक मुश्किल और महत्वपूर्ण निर्णय होता है जिसे लेने में टाइम और अंडरस्टैंडिंग रिक्वायर्ड है। रिश्ते में संतुलन बनाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्ट्रेटजी है कॉन्वर्सेशन। अपनी ज़रूरतों, इच्छाओं और अपेक्षाओं को साझा करना बहुत ज़रूरी है। हर हफ्ते एक डेट के लिए टाइम निकालना एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। यदि आप दोनों ही बिजी हैं तो आपको अपने पार्टनर के लिए समय निकालने की कोशिश करनी चाहिए। थोड़ी समझ और अच्छी बातचीत के ढंग के साथ आप अपने साथी के साथ अपनी लाइफ को बैलेंस कर सकते हैं और एक खुशहाल जीवन जी सकते हैं। अब तक की सारी बातों के थ्रू अब आपके पास अपने पार्टनर को वापस लाने की स्ट्रेटजी है और इसको कैसे एग्जीक्यूट करना है ये भी आपको पता है। इसे करने के लिए कुछ पॉइंटर्स दिए गए हैं और बुक में बताए गए हैं जिसको कि आपको फॉलो ज़रूर करना चाहिए। ये मुश्किल हो सकता है लेकिन अनबिलीवेबल और इम्पॉसिबल बिल्कुल नहीं है। ये आपको उसे वापस लाने के लिए बेताब नहीं होने देगा और आपको एहसास होगा कि आप उसे चाहते हैं, आपको उसकी आवश्यकता नहीं है। इस बुक में आपको ये याद दिलाया जा रहा है कि आपका सोर्स ऑफ हैप्पीनेस आपके पार्टनर के साथ नहीं है, आपके पास पहले से ही हैप्पीनेस है। आपको स्वयं के साथ समय बिताने और खुद को समझने का मोटिवेशन दिया जा रहा है। आपको अपने वीकनेसेस, डिज़ायर, लक्ष्य, आपके फियर्स, आपके पास्ट के बारे में सोचने का समय दिया जा रहा है। आपको अपने रिश्ते के पैटर्न्स, रिजेक्शंस और सक्सेस के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने का मौका दिया जा रहा है। आपको अपने जीवन को पूर्णता से जीने की प्रेरणा दी जा रही है और इसके रिजल्ट्स में आपको प्यार भी मिलेगा। ये प्यार आपके पार्टनर के रूप में हो सकता है या किसी अन्य के रूप में, लेकिन अब आप इंश्योर हो सकते हैं कि ये आपको प्यार ज़रूर मिलेगा। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की बुक, आज की समरी। आई होप आपको ये समरी पसंद आई होगी और कुछ ना कुछ ज़रूर आपने इस बुक समरी के थ्रू सीखा होगा। और आपने क्या सीखा इस बुक समरी के थ्रू, प्लीज़ कमेंट करके हमारे साथ शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और इसके अलावा हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर से मिलेंगे आपसे एक और नई बुक के साथ, एक और नई समरी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।